नमस्कार सर।
जी नमस्कार जी।
सर क्या नाम है आपका?
जी किशोर दास।
किशोर जी, आप कहाँ के रहने वाले हैं?
जी ग्राम किल्लो, तहसील लसू, जिला खंडवा, मध्य प्रदेश से।
सर आपने Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा कब ली?
जी चार अक्टूबर 2013, बरवाला आश्रम, जिला हिसार, हरियाणा से।
सर Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने से पहले क्या आप कोई भक्ति साधना भी करते थे?
जी हिंदू धर्म में जैसे प्रचलित है साधारण सी जी पूजा, इसे विशेष पूजा तो दास नहीं करता था, पर भगवान बुद्ध बुद्ध जी की ही भक्ति किया करता था और बुद्ध जी की भक्ति करते करते भी जी उनसे लाभ नहीं मिल रहा था।
तो फिर आप Sant Rampal Ji Maharaj की शरण में कैसे आए?
सदगुरुदेव जी Rampal जी महाराज जी से नाम दीक्षा लेने से पहले दास को एक ज्ञान गंगा पुस्तक मिली। वो जी गांव में एक अभी भी उन्होंने क्या नाम दीक्षा लेकर के भक्ति कर रहे हैं, उनसे एक पुस्तक मिली। दास ने उसको पढ़ा और सदगुरुदेव जी का ज्ञान समझा। ज्ञान समझने के बाद Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा ली जी।
सर जो भी श्रद्धालु Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेता है उनको Sant Rampal Ji Maharaj से आध्यात्मिक, भौतिक, मानसिक लाभ जरूर प्राप्त होते हैं। तो क्या Sant Rampal Ji Maharaj से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको भी कुछ लाभ प्राप्त हुए?
जी Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद दास को विभिन्न प्रकार के लाभ मिले, जो इस दास की तो कोई औकात नहीं है कि पूरी तरह से सदगुरुदेव Sant Rampal Ji Maharaj जी से जो लाभ मिले उसका वर्णन कर सकता है। फिर भी सदगुरुदेव जी से जो लाभ मिले थोड़ा सा जी बताऊंगा। और सदगुरुदेव जी से जैसे नाम दीक्षा लेने के बाद दास को आध्यात्मिक लाभ हुआ। आध्यात्मिक लाभ से सदगुरुदेव जी के ज्ञान को समझकर हमें यह पता लगा कि इस पृथ्वी पर मानव जन्म कई वर्षों के बाद, कई कल्पों के बाद, बड़ी मुश्किल चौरासी लाख योनि में भोगने के बाद हमें मिलता है। और दास को शारीरिक लाभ जी पथरी दास को थी और वो पथरी का कई डॉक्टरों से इलाज करवाया जी, उससे कोई लाभ नहीं मिल रहा था। पथरी की बीमारी के लिए दास खंडवा हॉस्पिटल गया। वहाँ एक डॉक्टर है जी, उन्होंने मतलब इलाज एक करवाया, एक वर्ष तक इलाज चलता रहा, फिर भी उनसे विशेष लाभ नहीं मिला। वहाँ पर उन्होंने कहा जी है ना, ये पथरी और आपको ऑपरेशन करवाना पड़ेगा, इसके बाद ही जाएगी। फिर भी दास ने दूसरी जगह फिर हरदा जा कर के इलाज करवाया, कोई आयुर्वेदिक दवाई लेकर के वर्ष भर उसको भी खाते रहा, फिर भी पथरी नहीं गली। Sant Rampal Ji Maharaj जी से नाम दीक्षा लेने के बाद दास को जो पथरी थी वह आज दास सामने खड़ा है, पूरी तरह से ठीक है, न कोई दर्द है, न कोई किसी प्रकार का उसमें कोई भी अब दर्द नहीं होता है जी। और जी साथ साथ आर्थिक लाभ भी मिला है। आर्थिक लाभ में जैसे दास के ऊपर कुछ ऋण था तो वह ऋण दास से भरने में समर्थ था नहीं थी, इसलिए Sant Rampal Ji Maharaj जी से दास ने अर्जी लगाई कि हे मालिक, यह ऋण केवल आप ही कटवा सकते हो। तो दास के खाते में Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा से छः हज़ार रुपये खाते में डले जी और Sant Rampal ji महाराज जी ने कृपा करी और वह ऋण भी बराबर करवाया है जी। और जी पत्नी को भी आँखों में शिकायत थी, सिर दर्द होता था और कई डॉक्टरों के पास जाकर के उनका इलाज कराया, उन्हें कोई राहत नहीं मिली। वो डॉक्टरों ने उन्हें माइग्रेन बता दिया था, तो सदग Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा से वह भी अब ठीक है जी। आर्थिक लाभों में जी Sant Rampal ji महाराज जी की दया से दूसरा लाभ एक और यह मिला है कि दास का ग्राम के आवासहीन सूची में नाम था, वह आवास नहीं मिल रहा था। Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा दया से ही दास को एक लाख पैंतीस हज़ार का आवास भी मिला, जो कि वहाँ जो ए डी ओ साहब थे उन्होंने स्पष्ट मना कर दिया था कि यह आपको लाभ बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि दास को 2003 में लगभग आवास से संबंधित कोई लाभ मिल गया था, तो उन्होंने स्पष्ट मना कर दिया जी आपको नहीं मिलेगा। दास पिछले वर्ष आठ दस जनवरी को 2018 को Sant Rampal ji महाराज जी की पेशी पर गया हुआ था और वहाँ से आकर के जब गांव पता लगा कि लेआउट कैंसिल कर दिया गया है आवास का, तो Sant Rampal ji महाराज जी से दास ने प्रार्थना लगाई। प्रार्थना के बाद मालिक Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा से वह जो सीओ जो होता है उनके साथी वो अधिकारी थे, दो साल बाद रिटायरमेंट होते। Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा ऐसी हुई कि उस अधिकारी जी को वहाँ से दो साल पहले ही उन्होंने अपना रिजाइन ले लिया और उनके बाद दास की आवास की फाइल खुली और वह लाभ भी Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा से दास को मिला जी। नशा भी दास करता था, बीड़ी सिगरेट और शराब भी जी कभी-कभी चल जाया करता था, कई साथियों के साथ में करते थे जी। Sant Rampal ji महाराज जी की कृपा से आज नशा करने वाले के साथ बैठने की भी ऐसी स्थिति ये है दास की, हम बैठ नहीं सकते, हमें बुरी बदबू आती है और हम उनके साथ बैठना खाना तो दूर रहा, उनके साथ हम चल फिरना भी हमारे लिए मुश्किल हो गया जी, है ना।
सर, Sant Rampal ji महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको लाभ ही लाभ प्राप्त हुए, तो जो श्रद्धालु आपको देख रहे हैं आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे?
जितने भी आत्माएं हैं उन्हें कोई संदेश तो नहीं दे पाएगा, फिर भी दास केवल प्रार्थना कर सकता है कि Sant Rampal ji महाराज जी के मंत्रों के द्वारा जीवात्माओं को पूरा लाभ मिलता है। तो आप उनका कार्यक्रम साधना चैनल साढ़े सात बजे शाम में चलता है, जो साढ़े आठ बजे तक सदगुरुदेव जी का ज्ञान शास्त्रों से प्रमाणित आता है। उन ज्ञान को समझकर नाम दीक्षा लेवे एवं अपना कल्याण करावे जी।
धन्यवाद सर।
सत साहेब जी।